मणिपुर में हो रहे नृशंस विवाद का असर अब देश की राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में भी काफी मात्रा में पड़ रहा है, जिसके चलते आज आम आदमी पार्टी द्वारा nagpur स्थित संविधान चौक से वैरायटी चौक तक मार्च निकालकर केंद्र सरकार और मणिपुर की राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई।
दरअसल मणिपुर हिंसा में उचित संज्ञान लेकर इस विवाद को रोकने का उचित प्रयास सरकार द्वारा नहीं किया जा रहा है। ऐसा आरोप आम आदमी पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं ने भाजपा प्रणीत केंद्र सरकार पर लगाया है। जिस देश में बड़े-बड़े महिला संरक्षण के वादे भाजपा द्वारा किए जाते हैं, आज उसी देश में महिलाओं पर बलात्कार और अत्याचार खुलेआम हो रहा है। ये काफी शर्मनाक बात है। इस घटना की जिम्मेदारी लेते हुए देश के प्रधानमंत्री और मणिपुर के मुख्यमंत्री इस्तीफा दे, ऐसी असंतोषजनक प्रतिक्रिया इस वक्त आपकी महिला कार्यकर्ताओं ने दी।
दर्शकों, पूरे भारत में मणिपुर हिंसा का विवाद चल रहा है और इसी के बीच आज इस वक्त हम मौजूद है संविधान चौक में, जहां की आम आदमी पार्टी द्वारा आंदोलन किया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं महिलाएं, जिनसे हम जानेंगे कि आम आदमी पार्टी द्वारा ये जो आंदोलन किया जा रहा है इसके पीछे का उद्देश्य क्या है, क्या उद्देश्य है इस आंदोलन का। आज आम आदमी पार्टी द्वारा महिलाएं काफी मात्रा में इस आंदोलन में आई है, क्या आप कहना चाहेंगे आप?
आपने अभी देखा ही है मणिपुर में क्या चल रहा है। जिस तरह से, अ, औरतों के साथ वहाँ पे, अ, जो हरकत हुई है वो बिल्कुल ही ह-, वो हम सब के लिए शर्मनाक चीज़ है और उसी के, अ, अगेंस्ट में हम ये जो कैंडल मार्च निकाल रहे हैं यहाँ सर, अ, यहाँ से लेकर वैरायटी चौक तक, अ, हम इसका, हम मोदी सरकार का इस चीज़ को लेकर विरोध कर रहे हैं।
देखा जाए तो ये दो समूहों का विवाद है और इस समूह में आप भारतीय जनता पार्टी प्रणीत केंद्र सरकार को किस प्रकार से दोषी मान रही है?
देखिए, मोदी सरकार ने अभी तक इस, इस, इस चीज़ के ऊपर एक भी एक्शन लिया गया नहीं है। वो जिस तरह से शांत बैठे हैं उस तरह से, अ, हम सबके लिए अपमान, अ, अ, अपमानजनक लग रहा है।
आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए केंद्र सरकार ने इस मामले में?
केंद्र सरकार ने जी जो भी दोषी है, जो भी आरोपी है, उनके अगेंस्ट उन्होंने काम करना चाहिए। यही हमारा आम आदमी पार्टी का उद्देश्य है और हर यहाँ पे ही नहीं, महाराष्ट्र में हर जगह उस, उसके लिए, अ, लड़ाई चल रही है।
दर्शकों, इस वक्त हमारे साथ और एक महिला कार्यकर्ता उपस्थित है। आपका नाम क्या है, शुभ नाम बताइए आप।
जी, मेरा नाम अलका पोपटकर है, पश्चिम से कार्यरत हूँ मैं। आज हमने यहाँ पे जो कैंडल रैली निकाली है, बहुत दुखद बात है कि जो मणिपुर में हिंसा हो रही है और ये हिंसा कब पूरे भारत में फैल सकती है, आज सभी स्टेट को ये डर लगने लगा है। हमारे यहाँ पे महिलाएं हैं, छोटे बच्चे हैं, लड़कियां हैं, हर एक इंसान, पुरुष वर्ग भी और महिला वर्ग भी ये डर गई है, सहम गई है मणिपुर के हादसे को देखकर कि ऐसा लगता है कि पता नहीं वो मणिपुर की आग यहाँ पे कब लग जाए। इसलिए हम समस्त भारत के लोगों को, भारत के पुरुष हो, महिला हो, नागरिक हो, हर एक से आह्वान करते हैं कि अभी रास्ते पे आने का दिन आ गया है और आप लोग अठारह।
का जो विद्रोह हुआ था उसको फिर से याद कीजिए और फिर रास्ते पे आइए और जो महिलाओं पे अत्याचार हुआ है उसके लिए आप आवाज उठाइए। और बस हमारी यही मांग है कि सीएम जो है मणिपुर के वो गद्दी खाली करे और बीजेपी सरकार सख्त से सख्त उनसे सजा ले। उनसे कुछ हो नहीं सकता तो कम से कम अपने राज्य को संभाले और उनको सजा दे।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बोला है कि विपक्ष इस मामले में चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है, हंगामा कर रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जी देखिए, जब इंसान के पास कुछ अपनी नाक बचाने के लिए समय, टाइम और शब्द नहीं होता है ना, तो वो ऐसे ही गोल घुमाने वाली बातें करते हैं। वो तो इतने सीधे हैं जैसे जिलेबी सीधी होती है ना, वैसे वो जिलेबी जैसे सीधे हैं। तो आप समझ जाइए कि विपक्ष को वो मुद्दा उठाना है, लेकिन सरकार को वो मुद्दे पे बात नहीं करनी है, ये सभी को समझ में आ गया है। मोदी जी इतना भाषण देते, इतना फॉरेन कंट्री घूमते, क्या उनको अपने राज्य में घूमने के लिए क्या एक दिन उनको 24 घंटे नहीं मिले उनको? क्यों वहां पे उनके नाम को क्या धब्बा लगने वाला था बीजेपी सरकार को?
क्या लग रहा है आपको आज ये इतनी बड़ी मात्रा में आंदोलन हो रहा है, यहाँ आम आदमी पार्टी आंदोलन कर रही है, क्या सच में इससे सरकार जागेगी?
जागना ही चाहिए, क्योंकि इतने दिन का ये आंदोलन, मतलब जो इतनी बड़ी घटना मणिपुर की हुई है, वो देखा जाए तो ये घटना हमारे देश में मतलब बार बार हो रही है, हर बार हो रही है, दबाया जा रहा है इस घटना को। लेकिन अभी इन्होंने बहुत बार कोशिश किया कि घटनाओं को इसको भी मतलब दबाया जाए, लेकिन वो एक लकीली मत समझ लीजिए कि वो इंटरनेट की सुविधा स्टार्ट होने के कारण पूरे देश को पता चली ऐसी घटनाएं। देखा जाए तो पूरी शर्म वाली बात है ये वाली कि जो ये घटना घड़ी हुई है, तो ये आंदोलन से ज़रूर उसमें फ़र्क पड़ेगा। मतलब देखा उन्होंने तो इस्तीफा दे देना चाहिए।
आज देश में काफ़ी मुद्दे हैं, जैसे कि इतना बड़ा महापूर आया है, इतनी जनता परेशान है, फिर भी आम आदमी पार्टी ने एक ही मुद्दा लेकर आंदोलन अभी तक किया है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
नहीं, आम आदमी पार्टी ने एक ही आंदोलन नहीं किया, इसके पहले भी काफ़ी आंदोलन हो चुके हैं। लेकिन अगर महापूर वो, वो देख लीजिए, बाकी मुद्दे से ज़्यादा ये मुद्दा महिलाओं का है और बहुत ज़्यादा मतलब सेंसिटिव मामला होने के कारण इसको फोकस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि महिलाओं सेंसिटिव मैटर हो जाता है।
दर्शकों, मणिपुर का नृशंस जो विवाद हो रहा है उसकी ज्वाला पूरे भारत में फैल रही है, जहां की सामाजिक एवं राजनीतिक सभी दल इसका विरोध बड़ी मात्रा में कर रहे हैं। तो देखते हैं आगे आखिर इसका असर पूरे देश में किस प्रकार से होता है। इसी सवाल के साथ, इसी सवाल या निशान के साथ कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मैं मनीष टेमरे, INBCN NEWS के लिए nagpur।
INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।